ओम शांति। ऊंचे से ऊंचा बाप हम बच्चों को ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ाकर ऊंचे से ऊंचा पद प्राप्त कराते हैं। हम सौभाग्यशाली बच्चों को आकर पढ़ाते हैं तो देखते हैं आज बाबा ने हमें क्या पढ़ाया। आज 19 जून 2021 के महावाक्यों की विशेष पॉइंट्स को रिवाइज करते हैं। ड्रामा की कौन सी भावी हम बच्चे जानते हैं, दुनिया के मनुष्य नहीं। इस रुद्र ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई, अब सारी दुनिया इसमें स्वाहा हो जाएगी। ये भावी कोई टाल नहीं सकता। यह ऐसा अश्वमेध अविनाशी रुद्र यज्ञ है जिसमें सारी सामग्री स्वाहा होगी। हम इस पतित दुनिया में नहीं आएंगे। इसे ईश्वर की भावी नहीं, ड्रामा की भावी कहेंगे। हम बच्चों को अपने साथ क्या बातें करनी है? हम आत्मा इस शरीर को चलाने वाली हैं। आत्मा का यह रथ है। जैसे बाप ब्रह्मा रथ में आकर सवार हुए हैं, ऐसे हमारी आत्मा भी इस रथ पर सवार है। हम आत्मा शांत स्वरूप हैं। हमारे रहने का स्थान मूल वतन है। यह शरीर हमको यहाँ मिलता है। बाबा ने शांति के विषय में क्या कहा? तुम आत्मा शांत स्वरूप हो। अगर तुम चाहो हम शांति में बैठें तो अपने को आत्मा समझ शांति धाम के निवासी समझो। मनुष्य शांति मांगते हैं, शांति तुम्हारा स्वधर्म है। इन ऑर्गन से डिटैच हो जाते हैं तो आत्मा शांत है। आत्मा अपने स्वधर्म शांति में जितना चाहे बैठ सकती है। चाहो हम आत्मा शरीर से काम ना करें तो शांत में बैठ जाओ। यह है सच्ची शांति, इनको तुम ढूंढते नहीं। सतयुगी सूर्यवंशी चंद्रवंशियों को राज्य कैसे देते हैं? ऐसे नहीं कि चंद्रवंशियों ने सूर्यवंशियों पर जीत पाई। सूर्यवंशी राजा रानी चंद्रवंशियों के राजा को राज्य भाग्य का तिलक दे तख्त पर बिठाते हैं। राजा राम रानी सीता का टाइटल मिलता है। सूर्यवंशी टाइटल ट्रांसफ़र करते कि अब तुम राज्य करो। कोई लड़ाई आदि नहीं लगती। जैसे किसको राजाई दी जाती है वैसे देते हैं। उन्हों के पैर आदि धोकर उनको राज्य तिलक देते हैं। वहाँ कोई गुरु गोसाई नहीं होते। यज्ञ के बारे में बाबा ने क्या बताया? रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा, ये शास्त्रों में भी है। रुद्र ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला निकली। स्वराज्य के लिए यह ज्ञान यज्ञ है। इसमें पुरानी दुनिया स्वाहा होनी है। यज्ञ में सारी आहुति अर्थात सामग्री डालते हैं, सब स्वाहा कर देते हैं। इस रुद्र यज्ञ में सारी पुरानी दुनिया स्वाहा हो जाएगी। यह पाठशाला की पाठशाला है, यज्ञों का यज्ञ है। शिव बाबा ने जो यज्ञ रचा है, इसमें हम तन मन धन सब स्वाहा करते हैं, जीते जी मरते हैं।
बाबा ने आज चार बिरादरियों का भी ज्ञान दिया। आदि सनातन देवी देवता धर्म वालों की पहली बिरादरी है, फिर और बिरादरियां निकलती हैं। यह बिरादरी है बड़े ते बड़ी, दूसरे जो धर्म स्थापक आते हैं सब उनसे निकले हुए हैं। इस्लामियों की है सेकंड नंबर बिरादरी, बौद्धियों की बिरादरी थर्ड नंबर, हम हैं फर्स्ट, बाकी हद के छोटे छोटे तो लाखों होंगे। पहले पहले हम आते हैं, फिर इस्लामी, बौद्धि, क्रिश्चियन आदि सब आते हैं। विश्व सेवाधारी आत्माएं क्या करती हैं और क्या नहीं करती? स्नेह देते, सहयोग देते, अपने भविष्य खाते में कितना स्नेह जमा किया वह देखते, किसी पर ऑर्डर नहीं चलाते, अभी से विश्व महाराजन नहीं बनते। हम बच्चों को धारणा क्या करनी है? सुख धाम में जाने के लिए अपना दैवी स्वभाव बनाना है। ड्रामा के आदि मध्य अंत के राज को बुद्धि में रख हर्षित रहना है। सबको ड्रामा का राज समझाना है। स्वराज्य लेने के लिए जीते जी अपना तन मन धन स्वाहा करना है। सब कुछ नई दुनिया के लिए ट्रांसफ़र कर लेना है। ये थी आज की मुरली की कुछ विशेष पॉइंट्स। बाबा ने जो हमें इतना ऊंचा लक्ष्य दिया है उसको स्मृति में रखते हुए अपने स्वभाव की तरफ हम अटेंशन दें। बाबा की स्मृति रहे और ड्रामा की स्मृति रहे तो हम बहुत जल्दी अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आज की मुरली से आप कौन सी पॉइंट धारण करेंगे। ओम शांति।